लीजिए ये फ्रंट प्रोफाइल इसका, सब जगह आपको लेवल टू गार्ड्स मिलते हैं, थर्मल लाइनर मिल जाएगा, कॉर्डुरा का यूज़ किया गया है, Safetech level two guards use किया गया है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। Hello everyone, welcome to our channel, myself Shubham Dutta. So आज के इस वीडियो में हम आपको फुल डिटेल रिव्यू देंगे solace Ramble जैकेट का। सो, बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
You are an amazing ball of light, circling this heart you set alight. Open up, don't you know who you are? Electric, your eyes are filled with stars.
सो, ये है solace Ramble जैकेट। सो ये है इसका फ्रंट प्रोफाइल, ये है इसका साइड प्रोफाइल देख लीजिए, और ये इसका बैक प्रोफाइल। सो, शुरुआत में मैं आपको बता देना चाहता हूँ इस जैकेट में कौन से लेवल के गार्ड्स यूज़ किए गए हैं, उस गार्ड्स का नाम क्या है। सो, इस जैकेट में लेवल टू गार्ड्स यूज़ किए गए हैं, shoulder, elbow, back and chest, सब जगह आपको लेवल टू गार्ड्स मिलते हैं। इसमें शोल्डर, एल्बो एंड चेस्ट में आपको पावर टेक्टर कोरियन के लेवल गार्ड्स मिलते हैं और बैक साइड में आपको सेफ टेक का लेवल टू गार्ड्स मिलेगा, ठीक है। सो, इस जैकेट के साथ आपको क्या क्या एक्स्ट्रा मिलता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ पहले। सो, इसके साथ एक आपको बहुत ही अच्छा क्वालिटी का थर्मल लाइनर मिल जाएगा जो कि कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा, ठीक है। और इसके साथ आपको एक अच्छे क्वालिटी का <clears throat> rain liner मिल जाएगा जिसमें आपको पीछे बैक साइड और फ्रंट साइड में आपको रिफ्लेक्टिव स्ट्राइप्स मिलेंगे जो कि रात को रिफ्लेक्ट करेगा। सो, अब मैं आपको बताऊंगा इस जैकेट में कौन सा फैब्रिक यूज़ किया गया है, मैश का क्वालिटी कैसा है, प्लस क्या क्या चीज़ें इसमें एक्स्ट्रा दिया हुआ है, ठीक है। तो इस जैकेट में ये पूरा जैकेट सेवन हंड्रेड डिनायर पॉलिस्टर से बना हुआ है। अब डिनायर पॉलिस्टर क्या है, आप हमारे प्रीवियस दो वीडियोस देख सकते हैं, वहाँ पे हमने अच्छे से समझाया कि डिनायर पॉलिस्टर क्या है और डिस्क्रिप्शन में आपको वो दो वीडियो का लिंक पे मिल जाएगा। सो, ये जो पूरा जैकेट है वो सेवन हंड्रेड डिनायर से बना है। आप देख रहे होंगे फ्रंट में आपको इस पोर्शन पूरा फुल बॉडी आपको मैश मिल रहा है, लोअर पोर्शन में आपको नॉर्मल मैश यूज किया गया है और ये अपर जो पोर्शन है इस पोर्शन में आपको प्रीमियम क्वालिटी का मैश दिया गया है। बैक साइड में भी आप देख सकते हैं फुल बॉडी मैश है, पूरा आपको अच्छा क्वालिटी का मैश दिया हुआ है, ठीक है।
अब आप ये भी देख सकते हैं, आपको साइड में जब आपने साइड प्रोफाइल देखा था, यहाँ पे आपने देखा था एक शोल्डर में एक स्लाइडर्स दिया हुआ है जो कि आपको एरोडायनामिक शेप भी देगा, प्लस आपको एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन भी देगा। उसके बाद आप देख रहे होंगे ये हाई इंपैक्ट जोन में थोड़ा आपको ये पार्ट फूला फूला लग रहा होगा। अब ये पार्ट में आपको अंदर गार्ड है। उसके बाद आपको ये, क्योंकि ये हाई इंपैक्ट जोन है, हाई इंपैक्ट जोन का मतलब ये होता है कि जब हम राइड करते हैं तो अगर हम कहीं फॉल होते हैं तो हमारा एल्बो और शोल्डर का ज़्यादा चांसेस रहता है वो ग्राउंड से जल्दी इंपैक्ट होगा और फर्स्ट में इंपैक्ट होगा। सो, यहाँ पे एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए आपको कॉर्डुरा का यूज किया गया है जो कि पाँच सौ डिनायर का कॉर्डुरा है। मींस अब ये कॉर्डुरा क्या होता है वो मैं आपको समझा देता हूँ। कॉर्डुरा एक टाइप ऑफ फैब्रिक है जो कि लगेजेस, बैकपैक्स इन सब में यूज होता है बेसिकली। और इसका बेनिफिट क्या होता है, ये एब्रेशन को ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, इसीलिए जैकेट में भी हाई इंपैक्ट जोन में कॉर्डुरा का यूज किया गया है जो कि आपको जब आप कहीं फॉल होते हो at the time of fall वो उस एब्रेशन को ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा। एक और चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इस जैकेट के इस पोर्शन में आपको स्ट्रेच पैनल्स मिलता है सो that आपका जो मूवमेंट हो वो मूवमेंट आपका ईजिली हो, आपको दोनों साइड ही ये चीज़ मिल जाएगा। और इस जैकेट में कहाँ कहाँ एडजस्टमेंट है मैं वो भी आपको बता देता हूँ। आपके रिस्ट के एरिया में आपको वेलक्रो एडजस्टमेंट मिलेगा, इस तरफ आपको एक एडजस्टमेंट मिलेगा, इधर भी आपको एक वेलक्रो एडजस्टमेंट मिलेगा, प्लस वेस्ट में भी आपको दोनों साइड में वेलक्रो एडजस्टमेंट मिलेगा। सो, अब मैं आपको बताऊंगा इस जैकेट में कहाँ कहाँ हाईविज नियॉन कलर का यूज़ किया है, प्लस कहाँ कहाँ रिफ्लेक्टिव्स दिए हुए हैं। ठीक है, तो आप जैसे देख रहे होंगे ये दो पोर्शन में आपको रिफ्लेक्टिव्स दिया हुआ है, solace का ब्लेंडिंग रिफ्लेक्टिव में किया हुआ है, प्लस ये चेस्ट के पोर्शन में आपको हाईविज नियॉन कलर यूज किया गया जो कि रात में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा और रात को ये ज़्यादा रिफ्लेक्ट करता है। ये पॉकेट के साइड में आपको दो रिफ्लेक्टिव्स दिए हुए हैं। अगर आप साइड प्रोफाइल में देखेंगे ये जो स्लाइडर्स है, इन स्लाइडर्स में भी आपको रिफ्लेक्टिव्स दिए हुए हैं, प्लस आपके इस हाथ के इस पोर्शन में, एल्बो के पोर्शन में आपको नियॉन कलर का यूज़ किया गया है। बैक साइड में अगर आप देखेंगे फिर से आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टिव यूज़ किया गया है, solace रिफ्लेक्टिव में लिखा हुआ है, प्लस यहाँ पे नियॉन कलर का हाईविज नियॉन कलर का यूज़ किया गया है, आप देख सकते हैं। सो, अगर आप रात को इस जैकेट को पहन के चलाते हैं तो इसका रोड प्रेजेंस बहुत अच्छा होगा क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा यहाँ पे आपको नियॉन कलर प्लस रिफ्लेक्टिव्स का यूज़ किया गया है। अब मैं आपको बताता हूँ इस जैकेट में कहाँ कहाँ आपको पॉकेट्स मिल रहे हैं। सो, आपके यहाँ पे एक वेस्ट के साइड में आपको दो पॉकेट्स मिलेंगे जो कि वाटरप्रूफ है। आप इसमें प्लस इसमें वाई के के का चेन भी यूज़ किया गया है। अंदर आपको एक वाटर रेजिस्टेंट पॉकेट मिलता है। सेकेंडली जो चीज़ मैं आपको बताना भूल गया था एडजस्टमेंट को लेके कि आपका कॉलर में भी एक बहुत बढ़िया एडजस्टमेंट दिया हुआ है। इसको आप अपने एडजस्टमेंट के हिसाब से, अपने लेंथ के हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। सो, एक एक करके अभी मैं आपको सारे गार्ड्स दिखाता हूँ जो जो गार्ड्स इस जैकेट में यूज़ किए गए हैं। सो, ये है chest guard, front profile back profile देख लीजिए। सी सर्टिफाइड गार्ड्स है, यहाँ पे आप देख सकते हैं लेवल टू सी सर्टिफाइड। फिर ये है इसका शोल्डर गार्ड, C certified level two यहाँ पे है। फिर ये है इसका एल्बो गार्ड, इसका भी आप देख सकते हैं C certified and level two. और जैसे कि इस जैकेट में सिर्फ बैक साइड में आपका Safetech level two guards use किया गया है, तो ये आप देख सकते हैं Safetech level two guards. So ये जो जैकेट है solace Ramble, जो कि सिर्फ और सिर्फ nine six double nine rupees का है, मतलब नाइन सिक्स डबल नाइन में आपको शोल्डर, एल्बो, बैक, चेस्ट सबके सब लेवल टू गार्ड्स मिल रहे हैं, C certified level two, plus आपको rain liner, thermal liner, T P U sliders, high impact zone में Cordura, premium quality mesh. So अगर किसी को भी ये जैकेट परचेज करना है तो वो हमारा स्टोर विजिट कर सकते हैं, सारे साइजेस अवेलेबल है। और अगर किसी को ऑनलाइन घर बैठे ये जैकेट को डिलीवरी लेना है तो हमारा डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर है, आप उस व्हाट्सएप नंबर में आप मैसेज कीजिए, वहाँ पे आपको सब प्रोसेस समझा दिया जाएगा। Thank you so much for watching this video.
Thank you so much for watching this video.
Musafir हूँ यारो, मिलके ज़रूर जाना।
Musafir हूँ यारो।
स्टार्ट कर दिया। <clears throat> सो, सो हाँ, गार्ड्स के बारे में बता देता हूँ
जब तू घुमा रहा था तभी तू कट कर दिया, फिर से बोलना पड़ेगा।
भाई। <laughs> तो पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूँ। इसके साथ आपको क्या हुआ,
लेवल टू तूने बोला ही नहीं स्टार्टिंग से।
अब क्या करना है गया। बैक साइड में भी आप देख सकते हैं, क्या बोलूं, थ्री टू वन स्टार्ट।
थ्री टू वन ऐसे करके
अरे भाई बोले छी तो बोला है, कर करा।
अभी प्रूफ करा दूंगा।